Hello everyone, welcome to Mentee Academy. आज जैसा कि हमारा सेवेंथ बजट आज लोकसभा में फाइनेंस मिनिस्टर NirmalaSitharaman ने प्रेजेंट करा है, तो आज हम उसी के बजट के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स देखेंगे हमारे एग्जाम के लिए कि क्या-क्या है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बट इससे पहले आपको ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कुछ की की फैक्ट्स जो आपको बजट से क्वेश्चंस हमारे बन सकते हैं। पहली चीज़ कि बजट कौन प्रेजेंट करता है, तो budget is presented by our finance minister, जो कि अभी कौन है, NirmalaSitharaman. सेकेंड थिंग, इस बारी बजट की क्या प्रायोरिटीज़ थी, तो नाइन प्रायोरिटीज़ थी बजट की। कौन कौन सी? Productivity, jobs, social justice, urban development, energy security, infrastructure and साथ ही में कुछ रिफॉर्म्स की भी बात की गई है बाय आवर फाइनेंस मिनिस्टर। अब फोकस कहाँ कहाँ पे था, तो फोकस बेसिकली किन सेक्टर्स पे है। एक तो गरीब आदमी के ऊपर इस बजट का क्या प्रभाव होगा, फिर महिलाओं के ऊपर इनके लिए क्या हम देख सकते हैं, फिर यूथ के लिए और साथ ही में लास्ट फार्मर्स के लिए। तो ये चार डिफरेंट सेक्टर्स हैं जिन पे बजट का फोकस है। अब प्राइम मिनिस्टर के भी जो कुछ स्कीम्स थी, तो यहाँ पे हम देखेंगे कौन-कौन सी स्कीम्स की बात करी है, उनमें भी हमने देखने को मिला है कि जो बजट का टोटल आउटले होता है वो आपका इंक्रीज देखने को मिला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो, पहला आपका है कि एक हमारा रोड मैप बनना चाहिए विकसित भारत का, मतलब कि हमें चार मेजर कास्ट पे हमें करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया, फार्मर्स, गरीब, महिलाएँ और युवा। अब बजट की थीम क्या है, कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि बजट को किस किस कैटेगरी में डिवाइड करा गया है। अगर आप देखेंगे तो एम्प्लॉयमेंट, स्किलिंग, एमएसएमई और MiddleClass के ऊपर ये बेसिकली एक बजट का थीम था कि इन सेक्टर्स पे हमें फोकस और प्रायोरिटी देनी है। नेक्स्ट है हमारे और भारत में हमारी क्या प्रायोरिटीज़ है। पहला तो है खेती, जैसे कि सब जानते हैं प्रोडक्टिविटी एग्रीकल्चर में। अब वो किस तरह से होगी, अगर हम अपनी एग्रीकल्चर रिसर्च को ट्रांसफॉर्म करेंगे, हम रिव्यू करेंगे, हम सेटअप करेंगे, हम फोकस लेकर आएंगे प्रोडक्टिविटी पे। नेशनल कॉपरेशन पॉलिसी, ताकि हम ऑल राउंड डेवलपमेंट एक देखने के लिए कॉपरेटिव सेक्टर की एक हमें ऑल राउंड सिस्टमैटिक एक राउंड अप वीकेंड से हमें पॉलिसी जारी करनी पड़ेगी। फिर आत्मनिर्भरता, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मेंशनड है कि ऑयल सीड होते हैं, कैसे कि आपकी सरसों हो गया, दैट इज मस्टर्ड, ग्राउंडनट्स इसमें सोयाबीन और सनफ्लावर। फिर वेजिटेबल प्रोडक्शन सप्लाई चेन में भी जो आपकी प्रमोशन है, हम किस तरह से जो स्टार्टअप्स है आपके सप्लाई चेन्स के कलेक्शन, स्टोरेज, कहाँ पे हम अनाज को अगर स्टोर करते हैं, हम कैसे कलेक्ट करते हैं, हम कैसे मार्केट करते हैं, उसका भी बहुत ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। फिर आता है न्यू वैरायटीज़ का रिलीज होना, दैट इज़ 809 न्यू वैरायटीज़ का हमने जो करना है, ये भी कल्टीवेशन कहाँ पे होगी, बाय फार्मर्स, ये रिलीज होगी बाय द हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स। अब हम देखते हैं नेचुरल फार्मिंग में हमें देख सकते हैं कि जो 1 करोड़ हमारे फार्मर्स हैं अक्रॉस द कंट्री, उनको इनिशिएट किया जाए नेचुरल फार्मिंग में, जो सपोर्ट भी किया जाए बाय सर्टिफिकेशन और ब्रांडेड नेक्स्ट 2 ईयर्स में। अब आते हैं श्रिम्प प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट। अब यहाँ पे भी फाइनेंसिंग देखने को मिली है जो कि फैसिलिटेट होगी किसके थ्रू, नाबार्ड के थ्रू। यहाँ पे मेंशन कोई और ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकती है एग्जाम में, तो ये चीज़ें छोटी-छोटी ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर। अब हमें digital public infrastructure that is हमें फार्मर्स का जो कवरेज करना है, उनके लैंड्स को कवर करना है 3 साल में, हमें क्रॉप सर्वे डिजिटलाइज करना है 400 डिस्ट्रिक्ट में, और इंश्योरेंस जो है जन समर्थ की, जो कि हमारी किसान क्रेडिट कार्ड के ऊपर बेस्ड है। नेक्स्ट हमारी और हमें एम्प्लॉयमेंट में हम क्या देख सकते हैं, ये हमने देखा एग्रीकल्चर के ऊपर सारे फैक्टर्स। अब एम्प्लॉयमेंट में प्रधानमंत्री के पैकेजेस थे, पैकेज मतलब कि जो स्कीम्स उन्होंने लॉन्च करी थी एम्प्लॉयमेंट लिंक इंसेंटिव को लेकर। एक तो ये था कि एक महीने की जो आपकी वेज है वो आपकी न्यू एंट्रेंस को दी जाएगी फॉर्मल सेक्टर्स में 15,000 के इंस्टॉलमेंट्स में। एक्सपेक्टेड ये है कि 210 that is 210 lakh youth will be benefited, expected है कि इस स्कीम से बेनिफिट होगा। अब नेक्स्ट आती है कि गवर्नमेंट रीइम्बर्स भी करेगी E P F O contribution employees का up to 3000 per month for 2 years for all the new hires. अब ये तो आपकी स्कीम आ गई ए बी सी, मतलब फर्स्ट टाइमर्स जो आएंगे, फिर जॉब क्रिएशन जो मैन्युफैक्चरिंग में है उनके लिए हमें क्या करना है कि हमें लिंक करना है फर्स्ट टाइम एम्प्लॉयज़ को, इंसेंटिव्स देने हैं दैट इज़ एम्प्लॉय के लिए भी और साथ में जिनकी कंट्रीब्यूशन हो रही है ई पी एफ ओ में स्पेसिफाइड सेल्स के लिए फर्स्ट 4 सालों में। ये भी एक्सपेक्टेड है कि 30 लाख युवा को ये बेनिफिट करेगा। फिर नेक्स्ट आता है एम्प्लॉयर्स को हम कैसे बेनिफिट कर सकते हैं, कैसे सपोर्ट दे सकते हैं सरकार के द्वारा, तो उसमें ये गवर्नमेंट रीइम्बर्स करेगी आपके ई पी एफ ओ कॉन्ट्रीब्यूशंस। फिर नेक्स्ट आते हैं कि अब अपस्किलिंग प्रोग्राम्स भी सरकार ने बहुत सारे पीछे लॉन्च करे थे। ये थी फोर्थ स्कीम। अब फोर्थ स्कीम में इस पर क्या था कि जो 20 लाख यूथ है उनको 5 साल के लिए उनको स्किल किया जाएगा, 1000 इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स को अपग्रेड किया जाएगा और साथ ही में वहाँ पे आपको आउटकम ओरिएंटेशन मतलब प्रैक्टिकली कह सकते हो कि आपको एक तरह से करवाया जाएगा, उस तरह से जो कोर्स है वहाँ पे अलाइंड होगा जो कि आज की इंडस्ट्री की स्किल्स पे हमें एक्चुअली एक बंदे से रिक्वायरमेंट होती है। नेक्स्ट हम देते हैं अब प्रायोरिटी और हमारी तीसरी क्या है, हमारी है इंक्लूसिव ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट और सोशल जस्टिस, मतलब कि पूर्वोदय, विकास भी और विरासत भी, मतलब कि हमें एपिक प्लान लेके आना होगा ईस्टर्न स्टेट्स में, जहाँ कवर कौन कौन सी होगी, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, जहाँ पे हम अपनी अपॉर्चुनिटीज जनरेट कर पाए एक विकसित भारत के लिए। जो अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है with the development cycle of this, इसका इंडस्ट्रियल नोड कहाँ बनेगा, गया में।
अब अलोकेशन की जाएगी तीन लाख करोड़ की स्कीम्स के लिए जो वुमेन और गर्ल्स के लिए बेनिफिट होगी। फिर नेक्स्ट आपकी आती है स्कीम प्रधानमंत्री जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान। यहाँ पे सोशो इकोनॉमिक कंडीशन की बात हो रही है कि ट्राइबल कम्युनिटीज़ की जो सिक्सटी थ्री थाउजेंड विलेजेस है, जो पाँच करोड़ ट्राइबल पीपल को बेनिफिट होगा इस स्कीम से। More than one hundred branches, सौ ब्रांच खुलेगी इंडियन पोस्ट ऑफिस की सेटअप होगी नॉर्थ ईस्ट रीजन में। आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में भी यहाँ पे मेंशन है कि एक फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाएगा पंद्रह हज़ार करोड़ का और कंप्लीशन होगा पोलावरम इरिगेशन प्रोजेक्ट। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि पोलावरम के बारे जानना और साथ में वो भी जानना कि वो कौन सी रिवर पर सिचुएटेड है। फिर इसेंशियल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे कि पानी हो गया, बिजली हो गई, एक रेलवेज हो गए, रोड्स हो गए, तो ये भी किस तरह से वहाँ पे सेटअप किए जाएंगे। अब नेक्स्ट है, ये हमने देखा आपका इंडस्ट्रियल का, आपका देखा ईस्टर्न साइड पे हम कैसे कर सकते हैं। अब हम मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज के तरफ आते हैं कि यहाँ पे किस किस स्कीम की बात हुई है। तो पहले तो क्रेडिट गारंटी स्कीम है, ये किसके लिए है? एमएसएमई के लिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में। एक इन्हांस स्कोप होगा, साथ में एक एमएसएमई यूनिट्स अवेलेबल करवाए जाएंगे, सेटअप करवाए जाएंगे फूड इरेडिकेशन क्वालिटी और सेफ्टी टेस्टिंग के लिए। एक क्रेडिट सपोर्ट भी दिया जाएगा एमएसएमई को। और मुद्रा लोन्स तो आपको पता ही है कि जो लिमिट है वो इन्हांस कर दी गई है टू ट्वेंटी लाख, पहले टेन लाख होता था अंडर द तरुण कैटेगरी। अब इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ भी, स्कीम्स भी हम लेकर आएंगे इंटर्नशिप प्रोवाइड करते हुए, दैट इज़, और अलाउंस देंगे पाँच हज़ार per month along with one time assistance of six thousand through our funds. तो ये आपका फिफ्थ पैकेज है जो कि हम बात कर रहे थे प्रधानमंत्री के पैकेजेस में जो जो प्रायोरिटीज़ है। अब नेक्स्ट आती है अर्बन डेवलपमेंट में। अब अर्बन डेवलपमेंट में देखिए, आज के टाइम पे आप शहर में रहते होगे तो आइए आप महसूस कर सकते हो कि आपके आसपास किस तरह से डेवलपमेंट का होना बहुत ही ज़रूरी है। तो पहले तो अगर हम बात करें स्टैम्प ड्यूटी, हम स्टेट को इंकरेज करेंगे कि स्टैम्प ड्यूटीज़ को कम किया जाए जो कि स्पेशली महिलाओं के थ्रू प्रॉपर्टी ली जाती है। फिर आती है, ये भी एक, एक, एक स्टेप लिया गया है just to in develop, develop करने के लिए अर्बन को। नेक्स्ट स्ट्रीट मार्केट्स, तो इन्विजन करना स्कीम को कि हम सौ वीकली हाट्स या स्ट्रीट फूड हब्स लेकर आए सेलेक्ट सिटीज़ में। फिर transit oriented development, that means हम चौदह लार्ज सिटीज़ में एक हम डेवलपमेंट, हम वहाँ पे एक प्लान लेकर आए एक ट्रांसपोर्टेशन ट्रांजिट का, जहाँ पे आपकी डेवलपमेंट हो। फिर वाटर मैनेजमेंट में हम एक प्रमोट करें वाटर सप्लाई को, सीवेज ट्रीटमेंट को, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्रोजेक्ट्स को सौ लार्ज सिटीज़ में थ्रू बैंकेबल प्रोजेक्ट्स। अब ये तो बात ही अर्बन डेवलपमेंट की। कुछ हाउसिंग नीड्स की भी हम बात करते हैं। यहाँ पे आपको पता ही है प्रधानमंत्री आवास योजना टू पॉइंट ओ, तो यहाँ पे ये एक आया है हमारे सामने, एक डेटा आया है कि एक नीड्स कितनी है, वन करोड़ अर्बन पुअर और MiddleclassFamily को एड्रेस किया जाएगा with adjustment of ten lakh crore और इनेबल की जाएगी पॉलिसीज और रेगुलेशन कि ट्रांसपेरेंट रेंटल हाउसिंग मार्केट्स एक बन पाए जहाँ पे आपकी इन्हांस अवेलेबिलिटी हो। ये सब फैक्टर्स होगा तभी हम हाउसिंग नीड्स को एड्रेस कर पाएंगे।
अब हम नेक्स्ट देखते हैं एनर्जी सिक्योरिटी पे। तो इनिशिएटिव्स लेकर आने होगा न्यूक्लियर एनर्जी में, मतलब कि हमें भारत में स्मॉल रिएक्टर सेटअप करना होगा, हमें आर एन डी जो भी होती है वो भी हमें करनी होगी for the new technology. Pumped storage policy, हमें इलेक्ट्रिसिटी स्टोरेज और smooth integration of renewable energy को प्रमोट करना होगा। हमें थर्मल पावर प्लांट्स को करना होगा, जो एक जॉइंट वेंचर भी सेटअप किया जाएगा एन टी पी सी और भेल के अंदर, that is B H E L के अंदर, ताकि 800 हम एक कमर्शियल प्लांट का फुल स्केल कर पाए। एनर्जी ऑडिट में आपकी फाइनेंशियल ऑडिट जो होता है आपका एक सपोर्ट दिया जाएगा M S M E that is micro small industries को कि क्लीनर फॉर्म्स ऑफ एनर्जी पे हम शिफ्ट करा जाए हमें। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना है, तो ये किस तरह से बेनिफिट होगा। तो 1 crore households obtain free electricity, एक डेटा आया है सामने, up to 300 units every month and 1.28 crore registration होती, वो अभी तक एप्लीकेशंस सरकार के सामने आई है। नेक्स्ट हम देखते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर। अब यहाँ पे ऐसा बताया गया है कि हमें 1.5 लाख करोड़ जो है वो हमें स्टेट्स को देना होगा long term interest free loans, ताकि एक रिसोर्स अलोकेशन होकर पाए। साथ में हम इरिगेशन में भी हम हेल्प करेंगे। कैसे? जो फाइनेंशियल सपोर्ट है प्रोजेक्ट्स का 11,500 जो करोड़ का, जिसको हम कोर्स में की जो इंट्रा स्टेट है जो आगे और भी स्कीम्स को बेनिफिट करेगा। साथ में हम रिकंस्ट्रक्शन और रिहेबिलिटेशन हिमाचल प्रदेश को भी एक रेजिस्टेंस दी जाएगी। अब आते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के टूरिज्म सेक्टर में। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है आपके आर्ट एंड कल्चर से कि हमें एक डेवलपमेंट होगा यहाँ पे विष्णुपद टेम्पल कॉरिडोर का और महाबोधि टेम्पल कॉरिडोर का, जो मॉडल है आपकी काशी विश्वनाथ टेम्पल कॉरिडोर के ऊपर। एक कॉम्प्रीहेंसिव डेवलपमेंट इनिशिएटिव होगा राजगीर के लिए, जो कि होल्ड करेगा significance obviously importance for Hindus, Buddhist and Jains. फिर जो नालंदा है उसको हमें as a tourist centre develop करना है। बिसाइड्स वहाँ पे जो नालंदा यूनिवर्सिटी का आपको हिस्ट्री पता ही होगी कि किस तरह से हमारा जो हेरिटेज है, हमारे जो आगे सारे है वो हम किस तरह से उसको एज अ मानते हैं। फिर असिस्टेंस हमें डेवलपमेंट के ओडिशा के सीनिक ब्यूटी को भी देनी होगी, monuments, craftsman, wild life sanctuaries, तो ये सब आपके टूरिज्म को अट्रैक्ट करने के लिए है। अब इनोवेशन, रिसर्च और डेवलपमेंट में भी कुछ हमने लिए हैं कि हम ऑपरेशनलाइजेशन करवाएंगे अनुसंधान नेशनल रिसर्च फंड, किसके लिए? वो रिसर्च और प्रोटोटाइप डेवलपमेंट के लिए। प्राइवेट सेक्टर ड्रिवन रिसर्च और इनोवेशन करवाएंगे with a financing pool of 1 lakh crore. और स्पेस इकोनॉमी में भी एक वेंचर कैपिटल फंड सेटअप होगा 1000 करोड़ का। नेक्स्ट हमारा है न्यू जनरेशन रिफॉर्म्स। अब और हम क्या रिफॉर्म्स लेकर आएंगे? एक तो unique land parcel identification number होगा सारे लैंड्स के लिए, ये आपके रूरल अर्बन दोनों में आपका ये रिलेट करेगा। साथ में आप सर्वे करोगे मैप सब डिवीजन्स का एज पर करंट ओनरशिप की किस किस की कौन कौन सी ओनरशिप है। आप लिंकेज करोगे फार्मर के रजिस्ट्रीज को, आप जो जो आपके सारे लैंड रिकॉर्ड्स हैं उनको डिजिटलाइज करेंगे हम अर्बन एरियाज़ में, हम एस्टैब्लिशमेंट करेंगे एक लैंड रजिस्ट्री। ये कितना अच्छा डायग्राम है आपको अपने मेंस में जनरल स्टडीज़ थ्री लैंड रिफॉर्म्स में भी बनाने के लिए। फिर टैक्सोनॉमी फॉर क्लाइमेट फाइनेंस की हमें अवेलेबिलिटी करवानी होगी कैपिटल के लिए, कहाँ पे, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स आपकी अडेप्टेशन और मिटिगेशन को लेकर है। एफडीआई और ओवरसीज इन्वेस्टमेंट्स में भी हमें सिंप्लीफाई करना है। एनपीएस वात्सल्य एक प्लान किया गया है कंट्रीब्यूशन जहाँ पे पेरेंट्स एंड गार्डियंस करेंगे for minors. Improvement of data governance में आपकी सारी डेटा का कैसे कलेक्ट होता है, प्रोसेस होता है, सारी डेटा प्राइवेसी कह लो, स्टैटिस्टिक्स कह लो, वो सब आपके इसके अंडर आते हैं। न्यू पेंशन स्कीम एक ये सोल्यूशन है जो एड्रेस करेगा जो अभी इश्यूज चल रहे हैं और कॉमन सिटीजन्स को प्रोटेक्ट करेगा, मेंटेन करेगा, जो आपके फिस्कल प्रूडेंस भी फॉर्म्ड होगी। नेक्स्ट हम हम देखते हैं कि हमें क्या-क्या इकोनॉमी में इम्प्रूवमेंट भी हमें देखने को मिली है। तो हमें पहले तो इम्प्रूवमेंट देखने को मिली है करंट अकाउंट डेफिसिट में। इंडिया का भी हमें देखने को मिला है कि जो रियल जीडीपी ग्रोथ है 8.2% पे ग्रो हुआ है। हमें पीएमआई के भी जो हमारा मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स होता है उसमें भी हमें देखने को एक्सपेंशनरी मिला है। लेकिन जो ग्रॉस एनपीए है ये बहुत अच्छी बात है कि हमें डिक्लाइन देखने को मिला है of schedule commercial bank. Next हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है as a part of GDP वो भी हमें डिक्रीज देखने को मिला है। तो ये वैल्यू आपके लिए इंपॉर्टेंट है मेंस में कोट करने के लिए भी, और ये यूपीएससी में प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सो, ये थी वीडियो। अब हम लास्ट एक टॉपिक पे अब आ गए हैं, that is a tax proposal, कि सिंप्लीफाई करना है हमें अपने टैक्सेस को किस तरह से कर सकते हैं। अगर हम जो टीडीएस और सारे जो हम टैक्स बेस है उसको हम डिपेंड करें तो अभी भी अगर आप देखें एक जो न्यू टैक्स स्ट्रक्चर आया है वो इसी प्रकार आया है कि जो sector specific custom duty proposals है कि हमें एक प्रॉपर जो ट्रेड है ड्यूटी इन्वर्जन को रिमूव करना है, हमें डिस्प्यूट्स को कम करना है, तो ये सेक्टर स्पेसिफिक बात होगी। अब क्या-क्या चेंजेस आए हैं, तो पहले फुली एजेम्प्ट हो गया है three more cancer medicine custom duty से, अब ताकि अफोर्डेबल मेडिसिन हो पाए। फिर साथ में हमने मोबाइल फ़ोन्स पे भी रिड्यूस कर दिया है, ये बेनिफिशरीज यहाँ पे मोबाइल इंडस्ट्री को बेनिफिट होगा। कस्टम ड्यूटी गोल्ड और सिल्वर पे सिक्स परसेंट कर दी गई है, ये हमारा डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन है कि लोग और भी अब हम ले पाएंगे। फिर रिड्यूस है फिश पे, ये हमारा इन्हांस हम कॉम्पिटिटिव जो एक्सपोर्ट करते हैं फिशरीज़ का, मरीन का, उसमें हमारा बेनिफिट होगा। फिर जो मोर कैपिटल गुड्स को हमने एग्जेम्प्ट कर दिया है for manufacturing of solar cells, ये हमारी एनर्जी ट्रांजिशन को सपोर्ट करेगा। फिर fully exempt custom duty on 25 critical minerals, ये हमारे स्ट्रैटेजिक सेक्टर्स को बूस्ट करेगा। सो, ये थी वीडियो। अ, ये आज जो एक वीडियो थी ये बेसिकली आपकी थी ये आपको बताने के लिए कि जो ये बजट है, कल हम हिंदू का भी जब पेपर की एनालिसिस करेंगे तो उसमें हम डिटेल्ड देखेंगे जो जो की की फैक्ट्स, स्कीम्स, डेटा हमें एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट लगेगा। आज की वीडियो ये है कि जो आज एक क्विक समरी हो जाए बजट की, ताकि आपको एक ग्लांस मिल जाए, ओवरव्यू मिल जाए कि बजट में क्या क्या है। अब डायरेक्ट टैक्स के प्रपोजल्स क्या क्या आए हैं कि हमें किस तरह से हमें कॉम्प्लीनेंस अपनी कम करनी है। That means हमें एंटरप्रेन्योरियल जो स्पिरिट है, हमें कैसे टैक्स रिलीफ जो होता है वो हमें प्रोवाइड करना है अपने सिटीजन्स को। सो बेसिकली अब हम कैसे ये कर सकते हैं, हमें क्या क्या पहले तो मिला है हमें वो देखना है कि हमें शॉर्ट टर्म जो गेन्स हमें जो देखने को मिले, लॉन्ग टर्म गेन्स हमें देखने को मिले, हमें जो लिमिट एग्जेम्पशन पे कैपिटल गेन्स की वो हमें देखने को मिली, तो ये सब देखना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अबॉलिश हो गया है that is the angel tax for all class of investor, very important for exam. Simplify कर दिया है टैक्स रिजीम को ताकि हम डोमेस्टिक यूज और सेफ हार्बर भी प्रोवाइड कर पाए। अब न्यू टैक्स स्ट्रक्चर है, अब इसमें ऐसा बताया गया है कि जो हमारी सेविंग्स है वो बेसिकली 17,500 तक होगी। That means अगर आपकी income 0 to 3 no tax, 3 to 7 5%, फिर 7 टू 10 10%, 10 टू 12 15%, 12 टू 15 20% और मोर देन 15 लाख अगर है तो 30% आपका टैक्स होगा। फिर जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है सैलरीड एम्प्लॉयज़ के लिए वो इंक्रीज़ कर दिया गया है 50 टू 75,000 और जो डिडक्शन फैमिली पेंशन पे है वो भी इंक्रीज़ कर दिया गया है 15,000 टू 25,000। अब ये, ये वाला chart, this is very important. ये चार्ट आपने मेरी पिछली वीडियोस में भी देखा होगा जब मैंने आपको क्विक फैक्ट्स प्रीलिम से पहले एक क्विक वीडियो बनाया था। अब यहाँ पे ये जानना ज़रूरी है कि हमारा जो पैसा है वो कहाँ से आता है। 19% हमारा जो सारा पूरा हमारा जो पैसा आता है वो IncomeTax से आता है, 5% यूनियन एक्साइज ड्यूटी से आता है, 18% जीएसटी से, कॉर्पोरेशन से हमारा 17%, कस्टम से 4%, नॉन टैक्स रिसिप्ट से 9%। सबसे ज़्यादा जो हमारा है वो आपका बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटीज़ है 27%। अब हमारा पैसा कहाँ जा रहा है? अब घर में आप जब बजट बनाते हो आप यही देखते हो ना, पैसा कहाँ कहाँ से आ रहा है और पैसा कहाँ कहाँ स्पेंड हो रहा है, कहाँ कहाँ जा रहा है। तो सबसे ज़्यादा जो हमारा है वो आप देखोगे हमारा जो स्टेट के शेयर ऑफ टैक्सेस और ड्यूटीज़ है 21% हमारा जो पैसा वहाँ जा रहा है और नेक्स्ट 19% हमारा इंटरेस्ट पेमेंट्स की तरफ जा रहा है और सबसे स्मॉल अमाउंट हमारा जा रहा है पेंशन की तरफ, that is 4%। बाकी हमारे जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होते हैं उनको 8% हमारा जाता है और जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स है इसमें अभी हमने डिफेंस आउटले की बात नहीं करी है तो 16% जाता है। बाकी Subsidies भी जो सरकार देती है 6% और फाइनेंस कमीशन के द्वारा भी जो ट्रांसफ़र सारे जो हमारा होता है वो 9% जाता है। अब हमने ये तो देख लिया, अब मेजर एक्सपेंडिचर हमारा कहाँ सबसे ज़्यादा है, तो डिफेंस है हमारा जो हमारा सबसे ज़्यादा एक्सपेंडिचर है, then rural development, agriculture, then home affairs, education, IT, health, energy, social welfare और कमर्शियल इंडस्ट्री में। अब इस बारी अलोकेशन जो मेजर स्कीम्स है किस किस को दी गई है, सबसे ज़्यादा जो आपका महात्मा गांधी का है मनरेगा, फिर research and development project, nuclear power को, फिर उसके बाद जो फार्मास्यूटिकल के लिए भी आपके एक स्कीम स्पेसिफिकली अलोकेट की जाती है आपकी, फिर जो सेमीकंडक्टर्स और सोलर पावर्स हैं और आपका डायरेक्ट ट्रांसफ़र। तो यहाँ पे ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि कितना कितना यहाँ पे दिया गया है, आपको ये जानना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है।
अब आते हैं हम रिसिप्ट्स के ऊपर। अब ये एक पार्ट ऐसा है जो आपको मैं स्पेसिफिकली एक अच्छे से प्रॉपर डिटेल्ड वीडियो में एक्सप्लेन करूंगी। पहले तो कि रेवेन्यू रिसिप्ट्स क्या होते हैं, कैपिटल रिसिप्ट्स क्या होते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, इनका जो रिलेशन है इससे क्या सिग्निफाई होता है। And I am telling you, वो वीडियो से आपके दो से तीन सवाल इकोनॉमी में आराम से बन जाएंगे, जो भी क्वेश्चन आएगा रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर के ऊपर। सो ये थी आज एक क्विक वीडियो बजट पे। आई रियली होप आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी please don't forget to like, share and subscribe to Mentee Academy. Thank you, have a nice day.